इस्राइल की हिजबुला पर हमले के बाद अब ऐसा लग रहा है कि इस जंग का दाइरा और बढ़ सकता है और इस युद्ध में मिडल इस्ट के कई देश इस्राइल पर अटैक कर सकते हैं वो इसलिए क्योंकि पहले तो 26 अक्टूबर 2024 को इसराइल ने इरान पर जवाबी हमला किया और इस हमले में आईडियाफ ने इरान के कई सैनेट ठेकानों को निशाना बनाया वहीं दूसरा यमन का हूती अब अंदर ही अंदर कुछ बढ़ा करने की तैयारी में है क्योंकि हूती ने अब एक बहुत बड़ी मिलिटरी डील की है जिसमें उसने ऐसे ऐसे हत्यारों को पेश किया है जिनका इस्तमाल इसराइल और अमेरिका के खिलाफ अभी तक किया नहीं गया हूती का कहना है कि उसके जखीरे में अभी ऐसे कई घाता के तियार है जिनकी ताकत से इसराइल और अमेरिका अंचान है आपको बता दे कि हूती ने इस मिलिटरी डील को आपके चहरे को मन्हूस बनाने के लिए का नाम दिया है हूती ने इस ड्रिल के जरीए दुश्मन द्वारा किये गए कालपनिक हमलों का कैसे जवाब दिया इसका अभ्यास किया है हूती का कहना है कि उसने सैन्ने अभ्यास में कालपनिक रूप से यमन के रेगिस्तान, तर्ट शहर, पहाडी और यमन की जमीन पर दुश्मन के हमलों का जवाब देने का अभ्यास किया हूती के मताबिक उसकी ये मिलिटरी ड्रिल पवित्र जिहाद का हिस्सा है हूती ने इस ड्रिल में 9,9 और 30 सुरक्षा, शहरी युद्धा अभ्यास, पहाडी इलाकों, रेगिस्तान और सारवजनिक जगहों को लेकर युद्धा अभ्यास किया हूती ने अपनी इस मिलिटरी ड्रिल में ये भी दिखाया है कि कैसे उसका एडवांस कमांड और कंट्रोल सेंटर, तुश्मन के हमलों की रियल टाइम मॉनिटरिंग और मैनेश्मेंट कर सकता है जो जासू सी उपकरणों, कम्यूनिकेशन डेवाइस और कई तरह के हथियारों और मिसालों से लैस है हूती ने इस वीडियो में अपने खूंकार स्नाइपर हथियार, टॉर्पीडो और समुद्रे ड्रोन्स की ताकत दिखाई है आपको बता दे कि इस ड्रिल के दोरान सबसे चौकाने वाली बात ये रही कि हूती ने अपने सैन्ने बेड़े में एक नई जून पंडू बी अलकरिया को शामिल कर दिया है जो एक बहुत बड़ा धमाका करने में काबिल है इसके लावा ये पंडू भी अमेरिके जेट्स पर हमला करने के लिए स्टील्थ टेकनोलोजी से भी लैस है लेकिन इन सब के बीच बड़ा सवाल ये है कि आखिर हूती ने अचानक से इतनी बड़े मिलिटरी ड्रिल क्यों की तो आपको बता दे कि हूती को अमेरिका और ब्रिटेन के तरफ से किसी बड़े हमले का डर सता रहा है क्योंकि हालिया दिनों में अमेरिका और ब्रिटेन ने यमन के भीतर हूती के ठिकानों पर बड़े पैमाने पर हवाई हमले किये हैं और अब हूती को ऐसा लग रहा है कि अगर अमेरिका हूती पर कई फ्रंट से हमला करता है तो ऐसे हालातों में वो इसका सामना कैसे करेगा और यही वज़ा है कि हूती ने इतनी बड़ी मिलिटरी ड्रिल की है आपको बदा दे कि हूती अंदर ही अंदर तेजिस जनाय हत्यारों का प्रोडक्शन भी कर रहा है जो रणनेतिक रूप से किसी हमले में निरनायक साबित हो सकते हैं इसके अलवा हूती ने अमेरिका और ब्रिटेन से दो टूब कह दिया है कि अगर उन दोनों ने यमन के भीतर हूती पर कोई बड़ा हमला किया तो वो उन्हें बचकर जाने नहीं देगा उती का ये भी कहना है कि अमेरिका और ब्रिटेन को अपने नौसैनिक और एरफोर्स नाकामियों से सबक लेना चाहिए क्या सक्क्राओर आसाए हुट झार नहांसाए हुटा भीक यामा सक लेका ये लेका ये पिली को बीक consumer, दो में से सबक्कामें में थामेश्सावक को अपने विल वर भीक यार खुնर ए half है झाल झाल